हलो गाईज, वेलकम टू माई योटूब चैनल आर्किटेक्ट आर्या, आज हम प्लान देखेंगे 50 feet by 50 feet का, यानि आज हम घर का नक्षा देखेंगे जिसका लेंथ हमारा 50 feet का है और जो ब्रेथ हमारा वो भी 50 feet का है, तो बिसिकली ये जो हमारा प्लान है, ये फ्रेंट हाउस प्लान है, यानि फ्रेंट में हमारा रोड आएगा, और वेंटिलेशन हमको सिर्फ फ्रेंट में से मिलेगा, और बाकी जो तीनों साइड है, वो तीनों साइड क्लोस डाएंगे, तीनों साइड घर आएंगे, तो आप वीडियो पूरा देखिए, तो आपको प्रॉपरली प बनाया है यह हमारे यह 50 feet by 50 feet का है तो इसके अंदर हमने 3 flat बनाए है दो flat जो हमारा वो 2 BHK है और एक flat हमारा 1 BHK है और हमने चारो तरफ से 22 feet का offset लिया है यानि जो आपका outer जो wall है वो 50 feet by 50 feet का रहेगा और जो inner wall है आपका जहांसे आपका यह start होगा construction वो 46 feet by 46 feet का रहेगा यानि आपका चारो तरफ से 22 feet का छुटेगा तो आपको बीच में जो built-up area मिलेगा वो 46 feet by 46 feet का मिलेगा अगर आपको 2 feet से ज्यादा रखना है 3 feet का 4 feet का offset तो आप वह भी रख सकते हैं तो हम video start करते हैं तो हमारा entrance यह 46 feet के side से है तो enter करते हमारा passage area आता है यह हमारा passage area है इसका जो size है वो 8 feet 2 inch इंटू 12 feet का है यानि यहां से यहां तक length हमारा 8 feet 2 inch का है और यहां से यहां तक breath हमारा 12 feet का है पैसेज के यह starting में हमारा यह 3 feet का door दिया है इससे हम enter करते हैं hall के अंदर तो हमारा यह hall area है hall का जो size है वो 14 feet 6 inch इंटू 11 feet 6 inch का है यानि यहां से यहां तक length हमारा 14 feet 6 inch का है और यहां से यहां तक breath हमारा 11 feet 6 inch का है hall के अंदर ventilation के लिए 2 window provided है एक window हमारा यह front side open होता है तो आप यहां पे 4 feet से 5 feet का window provide कर सकते है और एक हमारा यहां left side open होता है तो आप यहां पे 5 feet से 6 feet का window provide कर सकते है hall से हम आगे जाए तो यह 4 feet 4 inch का passage है पैसेज में आगे यहां पे left side WC area दिया है यानि toilet area तो हमारा यह separate है WC area और bathroom area दोनों अलग-अलग separate में है WC का जो size है वो 4 feet into 3 feet का है यानि यहां से यहां तक length हमारा 4 feet का है और यहां से यहां तक breath हमारा 3 feet का है इसके अंदर ventilation के लिए यहां पे यह window provided है तो यह window हमारा left side open होता है तो आपको proper ventilation मिल जाएगा इसके बाजू में हमारा यह 2 feet 6 inch का दोर दिया है इसे हम enter करते हैं bathroom के अंदर bathroom का जो size है वो 6 feet 10 inch into 3 feet का है यानि यहां से यहां तक length हमारा 6 feet 10 inch का है और यहां से यहां तक breath हमारा 3 feet का है bathroom से हम बाहर आये तो यह corner में हमें यहां पे 2 feet 6 inch का जगा मिल जाएगा तो आप यहां पे washing machine रख सकते हैं यहां पे fridge भी रख सकते हैं इसे हम आगे जाए तो हमारा यह kitchen area आता है kitchen का जो size है वो 14 feet 6 inch into 5 feet 2 inch है यानि यहां से यहां तक length हमारा 14 feet 6 inch का है और यहां से यहां तक breath हमारा 5 feet 2 inch का है तो basically आपको यह इतना area L वाला फूरा kitchen में मिलेगा पर हम इतना easy use कर रहे है kitchen के अंदर kitchen में आप यहां L shape में platform लगा सकते हैं यहां पे आप gas रख सकते हैं wash basin आप यहां पे रख सकते हैं kitchen के अंदर ventilation के लिए आप यहां पे 3 feet से 4 feet का window provide कर सकते हैं kitchen से हम आगे जाये तो यह 3 feet का passage है passage area में हमारा यह first door दिया है तो यह 3 feet का door है इससे हम enter करते हैं first bedroom के अंदर इसका size है वह 11 feet into 9 feet का है यानि यहां से यहां तक length हमारा 11 feet का है और यहां से यहां तक breath हमारा 9 feet का है bedroom के अंदर ventilation के लिए आप यहां पे 4 feet से 5 feet का window provide कर सकते हैं इससे हम बाहर आया तो यहां passage area है sausage area के आगे हमारा यहां door दिया है 3 feet का इसे हम एंटर करते हैं second bedroom के अंदर तो हमारा ये second bedroom है ये हमारा master bedroom है इसका जो size है वो 11 feet into 9 feet 6 inch का है यानि यहां से यहां तक length हमारा 11 feet का है और यहां से यहां तक breath हमारा 9 feet 6 inch का है ये हमारा master bedroom है तो इसके अंदर हमारा attached WC plus bath area होगा यानि attached to toilet plus bathroom area तो आप देख सकते कॉर्णर में हमारा ये 2 feet 6 inch का डोर दिया है इसे हम इस area के अंदर enter करते हैं तो इसका जो size है वो 3 feet into 7 feet का है यानि यहां से यहां तक length हमारा 3 feet का है और यहां से यहां तक breath हमारा 7 feet का है इसके अंदर ventilation के लिए यहां पे ये window provided है तो ये window हमारा back side open होता है त आपको proper ventilation मिल जाएगा और हमारा master bedroom के अंदर भी दो window provided है एक हमारा यहां left side में तो आप यहां पे 5 feet 6 feet का window provide कर सकते हैं और एक हमारा यहां back side में आप यहां पर 3 feet 4 feet का window provide कर सकते हैं back side में आप यहां balcony भी बना सकते अगर आपको useful है ground floor में आप balcony मत बनाईए अगर आपको first floor बनाना गांड स्टीक्र 我र से बालकनी बनाना यां पर ढ़र कर दीजिए तो घुआ समारा यह जो र स्ट्रम में यह हमारा हम दी एक हाल मिर्या गे i सेकेंड मास्टर बेड्रोम और अटेश टबलू सी प्लस बात एरिया तो हमारे यह दो फ्लैट कंप्लीट हो गया है आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता हूं मैं इसलिए आपको दोनों फ्लैट हमारा सेम ही साइज है अब मैं आपको यहां सेंटर वाले फ्लैट का हो गता देता हो तो जो सेंटर वाला फ्लैट हमारा यह वन पी एच पे हैं तो पैसिज अपरिया के आगे यहां, यह ट्रीपीट का डोड दीया है इसे हम एंटर करते हैं ने करने हमारा हॉल एरिया आता है। हॉल का जो hai वह 14 feet 6 inch into 11 feet 6 inch का है यानि यहां से यहां तक length हमारा 14 feet 6 inch का है और यहां से यहां तक breath हमारा 11 feet 6 inch का है वाल के अंदर ventilation के लिए आप यहां पर front में window provide कर सकते हैं आप यहां पर 2 feet 3 feet 4 feet tuk window provide कर सकते हैं hole के अंदर hole से हम आगे जाए तो 3 feet का passage आता है, passage के अंदर हमारे यहां corner में दोर दिया है 2 feet 6 inch का, इससे हम enter करते हैं WC plus bath area, यानि toilet plus bathroom area, इसका जो size है वो 7 feet 10 inch into 3 feet का है, यानि यहां से यहां तक length हमारा 7 feet 10 inch का है, और यहां से यहां तक breath हमारा 3 feet का है, इसके अंदर ventilation के लिए यहां पर यह window provided है, यह window basically हमारा OTS के अंदर open होता है, तो आपको proper ventilation मिल जाएगा इसके अंदर, OTS जो होता है वो open to sky area होता है, यह उपर तक open रहेगा तो आपको proper ventilation मिल जाएगा, इससे हम बाहर आए तो यह passage area के आगे हमारा kitchen area आता है, kitchen का जो size है वो 12 feet into 5 feet 8 inch का है, यानि यहां से यहां तक length हमारा 12 feet का है, और यहां से यहां तक breath हमारा 5 feet 8 inch का है, तो आप यहां L shape में platform लगा सकते हैं, आप यहां पर gas रख सकते हैं, wash basin यहां रख सकते हैं, और अगर आपको fridge रखने हैं तो आप यहां पर fridge भे रख लीजिए, kitchen के अंदर ventilation के ल मिल जाएगा kitchen के अंदर, kitchen के हम आगे जाए तो यह 3 feet का पैसे जाता है, इसे हम enter करते हैं master bedroom के अंदर, तो हमारा यह first master bedroom है, इसका जो size है वो 11 feet into 9 feet 6 inch का है, यानि यहां से यहां तक length हमारा 11 feet का है, और यहां से यहां तक breath हमारा 9 feet 6 inch का है, तो इसके अंदर ventilation के लिए आप य 5 feet का window provide कर सकते है, तो आपको proper ventilation मिल जाएगा back side से, और जैसे कि मैंने आपको बताए है master bedroom है, तो इसके अंदर attached हमारा WC plus bath area रहेगा, यानि toilet plus bathroom area, इसका जो size है वो 3 feet into 7 feet का है, यानि यहां से यहां तक length हमारा 3 feet का है, और यहां से यहां तक breath हमारा 7 feet का है, तो आप इसके अ back side के अंदर, तो यह master bedroom में अगर आपको उसके अंदर balcony provide करना है, तो आप यहां balcony भी provide कर सकते है, master bedroom के अंदर हमने corner में यहां 2 feet का door दिया है, इसे हम इस OTS के अंदर enter कर सकते है, ground floor के अंदर, तो basically हमने यह 4 floor की building मनाई है, तो अगर ground floor में उपर से कोई कच्छडा फेगेगा तो अगर आपको यहां साफ करना है, या फिर ground floor वाले से use भी कर सकते है, kitchen के लिए भी use कर सकते है, या फिर wash area की लिए भी use कर सकते है, जो यह OTS का width है, वो 2 feet का है, आप इसे 2 feet 6 inch का भी width दे सकते है, तो guys हमारा ground floor का plan complete हो गया है, वैसे ही मैंने same 4 floor की building मनाई है, तो उपर प first floor पे जाने के लिए, तो हम यहां से चड़ेंगे और यहां से turn के उपर चले जाएंगे उपर वाले floors पे, तो guys हमारा plan complete हो गया है, guys अगर आपको यह plan अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा हो, तो please इस वीडियो को like कर दीजिए, और channel को subscribe कर दीजिए, guys अगर आपक you guys for watching this video, thank you.